नमस्कार में हुनिवेट्ता पिछले कुछ सालों में युवाओं के अंदर दाढ़ी यानी बियर्ड को लेकर काफी क्रेज बढ़ गया है जो युवाओं कभी क्लीन शेव रहना पसंद करते थे वो आज दाढ़ी के साथ लुपते रहे हैं आलम यह है कि युवाओं में दाढ़ी का क्रेज देख कर कई कमपनिया बेर्ड से जिड़े प्रॉडक्स बनाने लगी है ये तो रही युवाओं की बार अब बात करते हैं बुज़गों की युवाओं की तरह इन दिनों बुजुर्गों में भी दाढ़ी को लेकर एक क्रेस काफी तेजी से बढ़ रहा है एशिया मिडल इस्ट समेथ बांगलदेश के बुजुर्गों की दाढ़ी पर इन दिनों नया रंग चड़ रहा है बांगलदेश की राजधानी धाका के बुजुर्ग इन दिनों अपनी दाढ़ी पर नया रंग चड़वा रहे हैं और ये रंग है नारंगी अपनी सफेद दाढ़ी को ये लोग मेहन्दी लगा कर नारंगी कर रहे हैं अपनी दाड़ी को नारंगी लुक देने को लेकर ढाका के रहने वाले बुजर्ग कहते हैं मुझे दाड़ी पर महन्दी लगाना काफी पसंद है महन्दी लगाने के बाद दाड़ी का रंग जो निखर कर सामने आता है उससे मिलने वाली खुशी को बया करना जरा मुश्किल है मैं अपनी दाड़ी के मजबूत बालों को लेकर भी काफी खुश हूँ महन्दी की सबसे अच्छी बात ये होती है कि आपकी दाड़ी के सफेद और ग्रे कलर के बालों को ही नारंगी रंग में रंगती है जबकि काले रंग के बालों पर इसका कोई असर नहीं होता है इसके अलावा बालों की सेहत और आपकी स्किन को भी किसी तरह का खत्रा नहीं होता वहीं साट साल के अभू मिया ने इस बारे में पूछने पर बताया कि मुझे ये अच्छा लगता है मेरा परिवार कहता है कि मैं इस रंग की दाढ़ी में युवा और खुबसूरत लगता हूँ वहीं 50 साल के महभूब नाम के एक शक्स ने इस नए ट्रेंड के बारे में कहा कि मैं दो महिने से अपनी दाढ़ी को इस नारंगी रंग में रंग रहा हूँ अब हो गया था लेकिन अब फिर ये बाजार में वापस आ गया है सलून संचालक का कहना है कि अब हफते में कई ग्रहात आते हैं जो अपने बाल और दाढ़ी को महंदी से रंगवाते हैं बुजर्ग इस रंग की दाढ़ी का इसलाम से भी कनेक्शन बताते हैं बुजर्गों का कहना है कि कई मजहभी किताबों में पैगंबर महंद के बालों में महंदी करने का जिक्र है इसलिए लोग अपनी दाढ़ी पर महंदी लगा कर इसे सफेद से नारंगी कर लेते हैं